महा बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शेलेंदर चवान और शुरुवात करेंगे मैंपूरी की बड़ी खबर से मैंपूरी से बड़ी खबर आ रही है भारी बारिश के कारण शमिशान घाट में भारी दिक्कतें शवो का अंतिम संस्कार खेतों में करना मजबूरी है मैंपूरी का इमामला है मृत्यकों के परिजन ले रहे हैं पॉलिथीन का सहरा बड़ी खबर मैंपूरी से अंतिम संस्कार के लिए समस्याओं से जूज रहे हैं लोग कोटवाली के हरचंदपूर में एक महिला का निधन हुआ था आप तज़्वीरों में देख सकते हैं भारी बारिश के कारण शम्शान घाट में भारी दिक्कते हैं लोगों को अंतिम संस्कार करने के लिए मुसीबतों का सामना उठाना पड़ रहा ही तज़्वीरे हैं कि बारिश का पानी भरा हुआ है अंतिम संस्कार के लोग कि तरह से जूजते नजर आ रहे हैं ये तस्वीरे बया करती हैं मैंनपूरी की तज़्वीरे हैं शम्शान घाट में बारिश का पानी भरा हुआ है और जिसकी वजह से लोगों को भारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है अंतिम संस्कार करने के लिए भारी दिक्ते उठानी पड़ रही हैं और लोग पॉलिथिन ले जाकर अंतिम संस्कार कर रहे हैं जल जमाओं की वजह से एंदेख स़ैंड घाटं की बात करी जाती बड़े बड़े बियानबाजी होती है भाशब़ों संस्कार को ले कर अजय आता है तक्रा हो जाता है उस्यारों को रोध्य चाहिएश्姆ज करने चाहिए जो बुनियादी ववस्ता है वो इस तरह कि खुले आस्मान को खुले आस्मान पर अंतिम संस्कार करने के लिог मजबूर हैं वहाँ पर सेट की ववस्ता नहीं है ताकि जो लोग है उनका अंतिम संस्कार किया जा सके और भारी बारिश की वज़े से वहाँ पानी भर चुका है लोग अंतिम संस्कार वहाँ पर नहीं कर पा रहे हैं कि तो सरकार की नाकामी चलगती है साफ तोर पर सरकार जो है बड़े-बड़े दावे करती है वाइदे करती लेकिन धरातल पर ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है तो आप देख सकते हैं तजबीरे मैंपुरी की तजबीरे हैं जहां पर शम्शान घाट में पानी भरा होने की वजह से लोगों को इतनी मुश्किले उठानी पड़ रही है कि पॉलिथीन सर पर लगा कर लोग अंतिम संस्कार कर रहे हैं चारों तरफ से लोग पॉलिथीन को पकड़े हुए हैं क्योंकि शम्शान घाट में पानी भरा हुआ है वहाँ व्यवस्ता नहीं हो सकती है